Hello student, welcome to art studying classes. तो जैसा कि आपने देखा है थंबनेल पर, अगर आप 90 प्लस लाना चाहते हैं तो आपको 30 में से 15 क्वेश्चन को सही करके दिखाना होगा। अगर आप 30 में से 15 क्वेश्चन सही नहीं कर पाते हैं तो आपकी सामाजिक विज्ञान की कोई भी तैयारी आपका नहीं है और आप अपने एग्जाम के लिए रेडी नहीं हैं। आपकी social science में बहुत ही आप वीक है, इसीलिए आप जांचिए अपने आप को कि आपको 30 में से 15 क्वेश्चन सही होता है या नहीं होता है। यहाँ पे आपको हम 21 से क्वेश्चन दिखाएंगे, 1 से लेके 20 तक का क्वेश्चन आप पिछले के वीडियो में जाके देख लीजिए, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं, हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं। तुम्हारा जो क्वेश्चन होगा आज Bihar board class 10 इतिहास वस्तुनिष्ठ प्रश्न history सब objective question. तो आपको 30 में से 15 क्वेश्चन को सही करके दिखाना होगा। यहाँ पे हम आपको 30 क्वेश्चन दिखाएंगे जो कि पूरे history से चुने गए हैं और आपके एनसीईआरटी पे आधारित है। तो चलिए देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे हम 21 से क्वेश्चन देखेंगे और देखते हैं हमें 21 का क्वेश्चन यहाँ पे क्या है। अगर आपको 1 से लेकर 20 तक का क्वेश्चन देखना है तो आप जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट में Bihar board class 10th इतिहास वस्तुनिष्ठ प्रश्न करके प्लेलिस्ट बना हुआ है, तो आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं अपना क्वेश्चन। तो देखिए 1 से लेके आपको 21 तक का क्वेश्चन ये सब मिल जाएगा आपको पिछले वीडियो में, तो आप वहां से जाके देख सकते हैं। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिए, तो हम आपको पीडीएफ भी दे देंगे। तो चलिए हम देख लेते हैं हमारा 21 से क्वेश्चन क्या है और आपको 15 क्वेश्चन सही करके दिखाना होगा। तो चलिए देखते हैं, देखते हैं ये टारगेट आप कहाँ से पूरा कर सकते हैं, इसीलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं हमारा 21 से क्वेश्चन कहाँ है। सारे एनसीईआरटी से चुने गए क्वेश्चन हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारा क्वेश्चन क्या है। आपका 21 का क्वेश्चन है, लेनिन की मृत्यु कब हुई? तो बताइए सोच के आपकी लेनिन की मृत्यु कब हुई थी। तो देखिए लेनिन की मृत्यु जो हुई थी वो हुई थी 1924 में। तो आपने सोच लिया होगा कि लेनिन की मृत्यु कब हुई थी। चलिए अपने मन में आप काउंट कीजिए कि आपका कितना सही हो रहा है। तो देखिए लेनिन की मृत्यु कब हुई थी, तो 1924 में। चलिए अब देख लेते हैं हमारा 22 का क्वेश्चन क्या है। ब्रेस्ट लिटोवस्क की संधि किन देशों के बीच हुआ था? जिसका ऑप्शन ए है रूस और इटली, बी है रूस और फ्रांस, सी है रूस और इंग्लैंड, डी है रूस और जर्मनी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा, और आप अपने मन में सोच लीजिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होता है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा रूस और जर्मनी।
ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं हमारा ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन क्या है। हिंद चीन क्षेत्र में कौन से देश आते हैं? ऑप्शन ए है चीन, वियतनाम, लाओस। बी है हिंद, चीन, वियतनाम, लाओस। सी है कंबोडिया, वियतनाम, लाओस। डी है कंबोडिया, वियतनाम, चीन, थाईलैंड। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, तो आपने मन में सोच लिया कि इसका राइट आंसर क्या होगा, तो अपने मन में काउंट जरूर कीजिएगा इसमें से आपका कितना राइट आंसर हो रहा है। तो चलिए देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा कंबोडिया, वियतनाम, लाओस। तो देखिए इसका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं हमारा ट्वेंटी फोर का क्वेश्चन क्या है। अंकोरवाट का मंदिर कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए है वियतनाम, बी है थाईलैंड, सी है लाओस, डी है कंबोडिया। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? काफ़ी बार पूछे गए प्रश्न है, तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए देख लेते हैं इसका राइट आंसर आपका क्या होता है। देखिए इसका जो राइट आंसर होता है वो होता है कंबोडिया। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं हमारा ट्वेंटी फाइव का क्वेश्चन क्या है। हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? ऑप्शन ए है इंग्लैंड, बी है फ्रांसीसी, सी है पुर्तगाली, डी है डच। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा पुर्तगाली। तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके कितना सही हुआ है। चलिए देखते हैं ट्वेंटी सिक्स का क्वेश्चन। हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते हैं। ऑप्शन ए है फ्रांसीसी, बी है शासक वर्ग, सी है कोलोन, डी है जनरल। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो सोचिए इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होता है। तो देखिए इसका राइट आंसर आपका कॉलन हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं ट्वेंटी सेवन का क्वेश्चन क्या है। सारे history में से एनसीईआरटी से चुने गए क्वेश्चन हैं, तो आप लोग जरूर ध्यान से देखिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि ये सब क्वेश्चन आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही हेल्पफुल होगा और इसमें से क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा ट्वेंटी सेवन का क्वेश्चन क्या है। नरोत्तम शिवांशु कहाँ के शासक थे? ऑप्शन ए है वियतनाम, बी है लाओस, सी है थाईलैंड, डी है कंबोडिया। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होता है। देखिए इसका राइट आंसर आपका कंबोडिया हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं ट्वेंटी एट का क्वेश्चन क्या है। The history of the Laos Vietnam किसने लिखा? ऑप्शन ए है हो ची मिन्ह, बी है फॉन वोई चाओ, सी है कुआंग, डी है ट्रू। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
सोचिए कि आपको ये क्वेश्चन आता है। तो चलिए हम देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होता है। तो देखिए फॉन वोई चाओ। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो गया? ये हो गया बी। ट्वेंटी एट का राइट आंसर आपका क्या हो गया? बी, फॉन वोई चाओ। The history of the Laos Nam Vietnam किसने लिखा? तो वो लिखा था फॉन वोई चाओ। चलिए अब देख लेते हैं ट्वेंटी का क्वेश्चन क्या है। मार्च 1946 में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए है जनेवा समझौता, बी है होनी समझौता, सी है पेरिस समझौता, डी है धर्मनिरपेक्ष समझौता। तो देखिए इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा, तो आप लोग जरूर सोच लिए होंगे कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए देख लेते हैं हम इसका राइट आंसर क्या होता है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा होनी समझौता, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी नाइन का। चलिए अब देख लेते हैं हमारा थर्टी का क्वेश्चन क्या है। तो देखिए हमारा थर्टी का क्वेश्चन क्या है। किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया? ऑप्शन ए है रसेल, बी है हो ची मिन्ह, सी है नरोत्तम सिहानुक, डी है रूसो। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो राइट आंसर क्या होगा बताइए। किस प्रसिद्ध दार्शनिक ने एक अदालत लगाकर अमेरिका को वियतनाम युद्ध के लिए दोषी करार दिया? तो चलिए देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होता है। तो देखिए इसका राइट आंसर आपका रसेल हो जाएगा, तो आपका थर्टी का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं थर्टी वन का क्वेश्चन क्या है। हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध समाप्ति के समय में अमेरिका राष्ट्रपति कौन थे? देखिए ऑप्शन ए है वाशिंगटन, बी है निक्सन, सी है जॉर्ज बुश, डी है रूजवेल्ट। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पे हम आपको ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन से लेके फिफ्टी तक का क्वेश्चन बताएंगे, तो टोटल क्वेश्चन आपका क्या हुआ थर्टी। तो आप उसमें से पंद्रह क्वेश्चन सही करके दिखाइए। तो बताइए आपने सोच लिया होगा इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए देख लेते हैं हम इसका राइट आंसर क्या होता है। तो देखिए इसका राइट आंसर आपका निक्सन हो जाएगा, तो थर्टी वन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं हमारा थर्टी टू का क्वेश्चन क्या है। हौवा हौवा आंदोलन किस प्रकृति का था? तो देखिए ऑप्शन ए है क्रांतिकारी, बी है धार्मिक, सी है साम्राज्यवादी समर्थक, डी है क्रांतिकारी धार्मिक। तो देखिए इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा, तो आप सोच लिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए हम देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होता है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा क्रांतिकारी धार्मिक। तो थर्टी टू का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं हमारा थर्टी थ्री का क्वेश्चन क्या है। तो देखिए क्रांतिकारी धार्मिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए हम देखते हैं थर्टी थ्री का क्वेश्चन क्या है। गद्दर पार्टी का स्थापना किसने और कब की? तो देखिए ऑप्शन ए है गुरदयाल सिंह 1916, बी है चंद्रशेखर आजाद 1920, सी है लाल हरदयाल 1913, डी है सोहन सिंह भाकना 1918। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
जितने भी क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, हम आपको बार बार सजेस्ट कर रहे हैं। ये क्वेश्चन अगर आपसे छूटता है तो निश्चित तौर से आपके एग्जाम में क्वेश्चन छूटेंगे social science में, तो आप ज़रूर देखिएगा। जितने भी history से क्वेश्चन पूछेंगे इसी में से पूछेंगे, इससे बाहर कहीं नहीं पूछेंगे, ठीक है। यहाँ हम यहाँ हम आपको वन से लेकर थर्टी तक का क्वेश्चन दे देंगे, वीडियो बाय वीडियो दे देंगे, तो आप ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे हम आपको थर्टी क्वेश्चन दिखा रहे हैं, तो आपको उनमें से पंद्रह क्वेश्चन को सही करके दिखाना होगा। तो देखिए देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होता है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा लाल हरदयाल उन्नीस सौ तेरह। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा थर्टी थ्री का, वो हो जाएगा सी। चलिए अब देखते हैं थर्टी फोर का क्वेश्चन क्या, वो हो जाएगा थर्टी फोर का ए, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी। चलिए अब देख लेते हैं हमारा थर्टी फाइव का क्वेश्चन क्या है। लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ सोलह, बी है उन्नीस सौ अट्ठारह, सी है उन्नीस सौ बीस, डी है उन्नीस सौ बाईस। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए देख लेते हैं थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होता है। तो होगा उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ सोलह यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी फाइव का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। चलिए अब देखते हैं थर्टी सिक्स का क्वेश्चन क्या है। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ? ऑप्शन ए है सितंबर 1920 कलकत्ता, बी है अक्टूबर 1920 अहमदाबाद, सी है नवंबर 1920 फैजपुर, डी है दिसंबर 1920 नागपुर। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए हम देख लेते हैं थर्टी सिक्स का राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए थर्टी सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा सितंबर 1920 कोलकाता। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर थर्टी सिक्स का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमें कमेंट जरूर कीजिएगा, तो हम आपको बताएंगे कि आप पीडीएफ यहाँ पीडीएफ ये जो है आप कहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। चलिए हम देखते हैं थर्टी सेवन का क्वेश्चन क्या है। भारत में खिलाफत आंदोलन कब और किस देश के शासक के समर्थन में शुरू हुआ? ऑप्शन ए है 1920 तुर्की, बी है 1920 अरब, सी है 1920 फ्रांस, डी है 1920 जर्मनी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए देख लेते हैं हम थर्टी सेवन का राइट आंसर क्या होता है। तो देखिए थर्टी सेवन का राइट आंसर 1920 तुर्की, तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा थर्टी सेवन का। चलिए देखते हैं थर्टी एट का क्वेश्चन क्या है। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब और किस यात्री से शुरू हुआ? ऑप्शन ए है 1920 भुज, बी है 1930 अहमदाबाद, सी है 1930 दांडी, डी है 1930 एल्बा। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो चलिए हम देख लेते हैं थर्टी एट का राइट आंसर क्या होगा। देखिए थर्टी एट का राइट आंसर आपका 1930 दांडी हो जाएगा, तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। चलिए अब देखते हैं थर्टी नाइन का क्वेश्चन क्या है। पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ? ए उन्नीस सौ उनतीस लोहार, बी उन्नीस सौ इकतीस कराची, सी उन्नीस सौ तैंतीस कोलकाता, डी उन्नीस सौ सैंतीस बेलगांव। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो देखिए इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, उन्नीस सौ उनतीस लोहार। चलिए देख लेते हैं फोर्टी का क्वेश्चन क्या है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब और किसने की? ऑप्शन ए है 1923 गुरु गोलवलकर, बी है 1925 के बी हेडगेवार, सी है 1926 चितरंजन दास, डी है 1928 लालचंद। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? तो चलिए हम देखते हैं फोर्टी फोर्टी का राइट आंसर क्या होता है। तो फोर्टी का राइट आंसर हो गया 1925 के बी हेड हेडगेवार। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी। तो देखिए फोर्टी का राइट आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी वन का क्वेश्चन क्या है। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन के दौरान दी गई? ऑप्शन ए है बारदौली, बी है अहमदाबाद, सी है खेरा, डी है चंपारण। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन के दौरान दी गई? तो चलिए देखते हैं फोर्टी वन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो फोर्टी एट का राइट, फोर्टी वन का राइट आंसर आपका हो जाएगा बारदौली। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी टू का क्वेश्चन क्या है। रंपा विद्रोह कब हुआ? तो रंपा विद्रोह कब हुआ था? तो ऑप्शन ए है 1916, बी है 1917, सी है 1918, डी है 1919। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? रंपा विद्रोह कब हुआ? तो चलिए देखते हैं फोर्टी टू का राइट आंसर क्या होगा। तो फोर्टी टू का राइट आंसर आपका 1916 हो जाएगा, ऑप्शन ए। चलिए देखते हैं फोर्टी थ्री का क्वेश्चन क्या है। स्पिनिंग जेनी का आविष्कार कब हुआ? ऑप्शन ए है सत्रह सौ उनहत्तर, बी है सत्रह सौ सत्तर, सी है सत्रह सौ तिहत्तर, डी है सत्रह सौ पचहत्तर। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा फोर्टी थ्री का? स्पिनिंग जेनी का आविष्कार कब हुआ? तो चलिए देखते हैं फोर्टी थ्री का राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका राइट आंसर आपका सत्रह सौ सत्तर हो जाएगा। तो फोर्टी थ्री का राइट आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी फोर का राइट आंसर क्या होगा। सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? ऑप्शन ए है जेम्स हारग्रीव्स, बी है जॉन की, सी है क्रम्पटन, डी है हम्फ्री डेवी। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? तो चलिए देखते हैं फोर्टी फोर का राइट आंसर क्या होगा। तो फोर्टी फोर का राइट आंसर हो जाएगा हम्फ्री डेवी। तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा फोर्टी फोर का। चलिए देखते हैं फोर्टी फाइव का क्वेश्चन क्या है। मुंबई में सर्वप्रथम सूती कपड़ों के मिल की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए है अठारह सौ इक्यावन, बी है अठारह सौ पचासी, सी है उन्नीस सौ सात, डी है उन्नीस सौ चौदह। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? मुंबई में सर्वप्रथम सूती कपड़ों की मिल की स्थापना कब हुई? तो चलिए देखते हैं फोर्टी फाइव का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो फोर्टी फाइव का राइट आंसर आपका अट्ठारह सौ इक्यावन हो जाएगा। तो फोर्टी फाइव का राइट आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं फोर्टी सिक्स का क्वेश्चन क्या है।
1917 ईस्वी में भारत में पहली जूट मिल किस शहर में स्थापित हुआ? ऑप्शन ए है कोलकाता, बी है दिल्ली, सी है मुंबई, डी है पटना। तो बताइए इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? 1917 ईस्वी में भारत में पहली जूट मिल किस शहर में स्थापित हुआ? तो देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। 46 का वो होगा कोलकाता। तो यहाँ पे आपका 46 का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। चलिए देखते हैं 47 का क्वेश्चन क्या है। भारत में कोयला उद्योग का प्रारंभ कब हुआ? ऑप्शन ए है 1907, बी है 1914, सी है 1916, डी है 1919। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? भारत में कोयला उद्योग का प्रारंभ कब हुआ? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो चलिए देखते हैं हम 47 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। यहाँ पे आपका 1914 हो जाएगा, तो 47 का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं 48 का क्वेश्चन क्या है। जमशेदजी टाटा ने Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए है अठारह सौ चौवन, बी है 1907, सी है 1915, डी है 1923। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं 48 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो 1907 जमशेद जी ने टाटा ने Tata iron and steel company की स्थापना 1907 में की थी। चलिए देखते हैं हमारा 49 का क्वेश्चन क्या है। भारत में Tata hydro electric power station स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए है 1910, बी है उन्नीस सौ इक्यावन, सी है 1955, डी है उन्नीस सौ बासठ। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। भारत में Tata hydro electric power station की स्थापना कब हुई? तो चलिए देखते हैं 49 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, 1910। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा 49 का, वो हो जाएगा ए। चलिए देखते हैं 50 का क्वेश्चन, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। आप हमें बताइएगा ज़रूर जी, ज़रूर कि यहाँ पे हम आपको 30 क्वेश्चन बताए हैं, उसमें से क्या आपका 15 क्वेश्चन सही हुआ है? अगर आपका 15 क्वेश्चन सही नहीं हुआ है तो आप निश्चित तौर से एग्जाम के लिए तैयार नहीं है। तो चलिए देखते हैं हमारा 50 का क्वेश्चन क्या है। इंग्लैंड में सभी स्त्री एवं पुरुषों के वयस्क मताधिकारी कब प्राप्त हुआ? तो ऑप्शन ए है अठारह सौ अड़तीस, बी है अठारह सौ इक्यासी, सी है उन्नीस सौ अठारह, डी है उन्नीस सौ बत्तीस। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 50 का, वो हो जाएगा 1918। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, और इससे आगे का जो क्वेश्चन बचे हुए हैं यहाँ पे हम आपको history में से 82 क्वेश्चन दिखाएंगे। 1 से लेके 20 तक का क्वेश्चन हमने पिछले वीडियो में दिखा दिया है। ये हमारा 21 से लेकर 50 तक का क्वेश्चन है। इससे आगे का क्वेश्चन हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। और साथ ही हमें ये ज़रूर बताइएगा कि यहाँ पे हम आपको 30 क्वेश्चन बताए हैं, क्या आपको उनमें से 15 क्वेश्चन सही हुआ है? अगर आपका 15 क्वेश्चन सही नहीं हुआ है तो आप एग्जाम के लिए रेडी नहीं है और आपको एग्जाम की तैयारी करने की आवश्यकता है, तो आप निश्चित तौर से निश्चित तौर से एग्जाम की तैयारी पर ध्यान दीजिए, नहीं तो आप एग्जाम में अच्छे मार्क नहीं ले पाएंगे।
और जितने सारे क्वेश्चन हैं आप उसे ध्यान से ज़रूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लिए बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि चैनल के नीचे में आपको रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे होगा, आप उसे क्लिक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.